वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to R O A R O by study for civil services, myself Alka Pandey. तो दोस्तों, हम इस वीडियो में देखेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था और चलिए शुरू करते हैं भारतीय राज्यों में मानव विकास। तो भारतीय राज्यों में सबसे पहले वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में मध्य प्रदेश राज्य द्वारा मानव विकास रिपोर्ट जारी की गई और भारत में राज्यों की मानव विकास के संदर्भ में तुलनात्मक स्थिति के आकलन हेतु योजना आयोग द्वारा वर्ष 2002 में पहली राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित की गई। ठीक है, और जिसमें मानव विकास की दृष्टि से केरल जो पूरे देश में उसका प्रथम स्थान था, इसमें पंजाब दूसरा, तमिलनाडु तीसरे, महाराष्ट्र चौथे तथा हरियाणा पांचवें स्थान पर था। ठीक है, याद रखिएगा, राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट सबसे पहले 2002 में आई थी, इसमें केरल पहले स्थान पर था। फिर देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, इसमें भुगतान संतुलन, तो किसी देश के निवासियों का शेष विश्व के साथ समग्र आर्थिक लेन देन का वार्षिक विवरण भुगतान संतुलन कहलाता है। ठीक है, यानी किसी देश के निवासी का शेष विश्व के साथ समग्र आर्थिक लेन देन। और भुगतान संतुलन एक विवरण है जो किसी अवधि के दौरान व्यावसायिक इकाइयों, सरकार जैसी संस्थाओं के मध्य किए गए प्रत्येक मौद्रिक लेन देन को अभिलिखित करता है। यह देश में आने वाले धन के प्रवाह की निगरानी में सहायता करता है एवं किसी देश की वित्तीय स्थिति का बेहतर तरीके से मूल्यांकन करने में सहायता करता है। ठीक है, धन के प्रवाह की निगरानी और वित्तीय स्थिति, ठीक है, दोनों के आकलन में ये सहायता करता है भुगतान संतुलन। आगे देखते हैं, अगला है एफडीआई, तो यानी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। ये क्या होता है? प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई किसी कंपनी या व्यक्ति द्वारा एक देश में दूसरे देश में स्थित व्यावसायिक हितों में किया गया निवेश है। यह आर्थिक विकास का एक महत्वपूर्ण चालक है। ऐसे निवेश से निवेशकों को दूसरे देश की उस कंपनी के प्रबंधन में कुछ हिस्सा हासिल हो जाता है जिनमें उनका पैसा लगता है। ये दो रूपों में आता है विदेशी निवेश, एक तो पोर्टफोलियो निवेश होता है, दूसरा प्रत्यक्ष विदेशी विदेश निवेश होता है। ठीक है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो होता है ये दो प्रकार का होता है। पहला तो ग्रीन फील्ड निवेश, इसके तहत दूसरे देश में एक नई कंपनी स्थापित की जाती है। और पोर्टफोलियो निवेश में क्या होता है, इसके तहत किसी विदेशी कंपनी के शेयर खरीद लिए गए होते हैं। ठीक है, तो इसको समझिएगा, पोर्टफोलियो में विदेशी कंपनी के शेयर खरीदे जाते हैं और ग्रीन फील्ड में क्या होता है, दूसरे देश में एक नई कंपनी स्थापित की जाती है। वर्ष 2019 में सरकार द्वारा एफडीआई नीति 2017 में संशोधन, कोयला खनन गतिविधियों में स्वतः मार्ग के तहत 100% एफडीआई की अनुमति देने के लिए एफडीआई प्रवाह में वृद्धि हुई।
अब देख लेते हैं एफडीआई का लाभ देख लेते हैं। तो देखिए, जुटा जुटा निवेश के स्तर विदेशी निवेश, वांछित निवेश और स्थानीय स्तर पर जुटाए बचत के बीच की भर सकते हैं। ठीक है, <clears throat> प्रौद्योगिकी के अपग्रेडेशन इसमें है। विकासशील देशों के लिए मशीनरी और उपकरण स्थानांतरित करते हुए विदेशी निवेश के लिए इसके साथ तकनीकी ज्ञान होता है। फिर निर्यात प्रतिस्पर्धा में सुधार, यानी एफडीआई मेजबान देश अपने निर्यात के प्रदर्शन में सुधार कर सकते हैं। रोजगार सृजन भी हुआ, उपभोक्ताओं को भी लाभ होता है इसमें, जैसे विकासशील देशों में उपभोक्ताओं के लिए नए उत्पादों के माध्यम से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से लाभ मिलने वाला है और प्रतिस्पर्धी कीमतों पर माल की गुणवत्ता में सुधार हुआ। तो ये एफडीआई से लाभ है। अब एफडीआई से हानि भी देख लेते हैं। तो इसमें है विदेशी निवेश के घर निवेश के साथ प्रतिस्पर्धी हो गए हैं। घरेलू उद्योगों में मुनाफों में गिरावट, प्रमुख घरेलू बचत में गिरावट करने के लिए, फिर कॉरपोरेट करों के माध्यम से सार्वजनिक राजस्व के लिए विदेशी कंपनियों का योगदान है, क्योंकि मेजबान सरकार द्वारा प्रदान की गई उदार कर रियायतें, निवेश भत्ते, प्रच्छन्न सार्वजनिक सब्सिडी और टैरिफ सुरक्षा के अपेक्षाकृत कम है। ठीक है, पूंजी खाता देख लेते हैं। आर्थिक समीक्षा यह दर्शाती है कि वर्तमान वर्ष की पहली तिमाही में निवल विदेशी निवेश प्रवाह वित्त वर्ष 2021 की इस अवधि की तुलना में 25.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर पर कुछ कम रहा। नवंबर 2021 तक उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार निवल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई और सकल एफडीआई प्रवाह मुख्य रूप से कम इक्विटी निवेश के कारण कम रहा है। ठीक है, <clears throat> कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो सदस्य राष्ट्रों की वैश्विक आर्थिक स्थिति पर दृष्टि रखने का कार्य करती है। ठीक है, सदस्य राष्ट्रों की वैश्विक आर्थिक स्थिति पर दृष्टि रखने का कार्य करती है आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, और यह अपने सदस्यों को आर्थिक और तकनीकी सहायता भी प्रदान करती है। इसकी स्थापना 1944 में की गई। विभिन्न देशों की सरकार के 45 प्रतिनिधियों ने अमेरिका के ब्रेटन वुड्स में बैठ करके अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक समझौते की रूपरेखा तैयार की थी और 27 दिसंबर 1945 को 29 देशों के समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद इसकी स्थापना हुई। इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। भारत इसका संस्थापक सदस्य था। वर्तमान में इसमें कुल 190 सदस्य हैं। अंडोरा जो है ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का 190वां सदस्य है। ठीक है, और अंडोरा की अगर बात की जाए तो ये फ्रांस और स्पेन के बीच में एक माइक्रो स्टेट है और यह यूरोप का सबसे बड़ा माइक्रो स्टेट है।
आगे इसके कार्य देख लेते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय भुगतान संबंधी तरलता की समस्या का समाधान करना, यह केंद्रीय बैंकों, वित्त मंत्रालयों, कर अधिकारियों एवं अन्य आर्थिक संस्थानों को प्रौद्योगिकी सहयोग और प्रशिक्षण प्रदान करता है। यह अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली का निरीक्षण करता है एवं अपने 190 सदस्य देशों की आर्थिक और वित्तीय नीतियों की निगरानी करता है। विनिमय दरों में स्थायित्व लाना और देशों को भुगतान संतुलन संतुलन को दूर करने हेतु ऋण देना, यह अल्पकालीन। इसकी सदस्यता देख लेते हैं। इसकी सदस्यता के लिए दो महत्वपूर्ण शर्तें हैं। पहला तो विश्व बैंक का सदस्य होना और दूसरा आईएमएफ में निर्धारित अंशदान कोटा को जमा करना। ठीक है, आगे विश्व बैंक समूह, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। विश्व बैंक समूह, तो इसमें पांच संगठन हैं विश्व बैंक समूह में। ठीक है, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले है अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक यानी आई बी आर डी। इसकी स्थापना 1944 में हुई। इसका कार्य विकास एवं पुनर्निर्माण हेतु ऋण। दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद यानी आई डी ए। इसकी स्थापना 1960 में हुई है, विकास हेतु ऋण देना। अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम I F C, स्थापना 1956 में, निजी क्षेत्र को ऋण देना। बहुपक्षीय विनियोग गारंटी संस्था एम आई जी ए, ठीक है, स्थापना 1988 में, गैर व्यापारिक जोखिम हेतु निवेश। और लास्ट में है निवेश विवादों के निपटारे हेतु अंतर्राष्ट्रीय संगठन आई सी एस I D, इसकी स्थापना उन्नीस में, विवादों का निपटारा। तो I B R D, I D A, I F C, MIGA और इक्सिड, ये विश्व बैंक समूह के पांच संगठन हैं। ठीक है, अब देखते हैं विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ। तो देखिए, इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को की गई थी और इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान में इस संगठन में कुल एक सौ चौंसठ सदस्य हैं और इसका एक सौ चौंसठवां सदस्य जो है वो अफगानिस्तान है। विश्व व्यापार संगठन वैश्विक व्यापार और वैश्वीकरण की शुरुआत करने वाले संगठन का नाम है। यह संगठन विश्व व्यापार के लिए दिशा निर्देशों को जारी करता है। यह विश्व का सबसे प्रमुख मौद्रिक संगठन है। संगठन अपने सदस्य देशों को जरूरत के अनुसार ऋण उपलब्ध कराता है और इसका उद्देश्य क्या है? विश्व व्यापार संगठन का प्रमुख उद्देश्य विश्व में मुक्त, अधिक पारदर्शी तथा अधिक अनुन्मय व्यापार व्यवस्था को स्थापित करना। आगे देखते हैं, इसके कार्य देख लेते हैं। तो विश्व व्यापार समझौता एवं बहुपक्षीय समझौतों के कार्यान्वयन, प्रशासन एवं परिचालन हेतु सुविधाएं प्रदान करना। फिर है व्यापार एवं प्रशुल्क से संबंधित किसी भी भावी मसले पर सदस्यों के बीच विचार विमर्श हेतु एक मंच के रूप में कार्य करना।
विवादों के निपटारे से संबंधित नियमों एवं प्रक्रियाओं को प्रकाशित करना, व्यापार नीति समीक्षा प्रक्रिया से संबंधित नियमों एवं प्रावधानों को लागू करना, वैश्विक आर्थिक नीति निर्माण में अधिक सामंजस्य भाव लाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक से सहयोग करना तथा विश्व संसाधनों का अनुकूलतम प्रयोग करना। ठीक है, तो ये हमने देख लिया विश्व व्यापार संगठन के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियोज़ में इतना ही, अब देखेंगे अगले वीडियो में। Thank you so much.